फरवरी माह की शुरुआत होने वाली है। तो ऐसे में किसान भाई सर्च करने लग जाते हैं कि आखिर हम फरवरी के अंदर हम कौन कौन सी सब्जियां उगाएं जिससे कि हम अच्छा मुनाफा कमा सकें। नमस्कार दोस्तों, मैं सतीश कुमार, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Bharat ki shaan hamare kisan चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के माध्यम से अपन जानकारी देने वाले हैं कि फरवरी माह के अंदर दोस्तों हम कौन सी वो सब्जियां लगाएं जिनको फरवरी माह के अंदर लगाकर हम अच्छा उत्पादन के साथ में अच्छे रेट दोस्तों हम ले सकें। आपको पता है कि फरवरी माह के अंदर जो हमारा टेम्परेचर होता है वो टेम्परेचर भी अप होने लग जाता है और फरवरी माह के अंदर यदि आपका प्लॉट खाली है तो आप अनेक प्रकार की सब्जियां इस फरवरी माह के अंदर लगाकर और बहुत अच्छा आप दोस्तों मुनाफा कमा सकते हैं। कुछ सब्जियां ऐसी है जो लंबी चलेगी, कुछ सब्जियां ऐसी है जो दो से तीन महीना चलेगी। तो आप इन सब्जियों को अपने खेत के अंदर, अपने प्लॉट के अंदर बुआई करके दोस्तों बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। आखिर कौन सी वो वैरायटियां हैं, किस प्रकार से हमें खेत की तैयारी करनी है, कौन-कौन सी विधियों से हम अपने इन फसलों को अपने खेत के अंदर बुआई करेंगे तो आप बहुत अच्छा मुनाफा कमाएंगे। सबसे पहले आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। और दोस्तों अब अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं अपन खेत की। तो दोस्तों आप खेत, जिस भी खेत के अंदर फसल आप अपने बुआई करने जा रहे हैं उस खेत की जो है आप जुताई, अच्छी गहरी जुताई कर लीजिए। उसके अंदर देसी खाद जरूर डालिए, उसके अंदर सड़ा गला जो देसी खाद होता है, क्योंकि इसके हमारी फसलों को अनेक प्रकार के जो पौष्टिक तत्व होते हैं वो मिल जाते हैं। केचुआ खाद जो होता है वो खाद आप इसके अंदर डाल सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों आप खेत का सिलेक्शन करिए, जैसी सब्जी आप उसके हिसाब से खेत का सिलेक्शन करिए। अब अपन वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो मेरी फेवरेट सब्जी है वो फेवरेट सब्जी आपको बताता हूँ। आप भिंडी ओकरा की सब्जी आप अब फरवरी माह के अंदर लगा दीजिए और जब दोस्तों ये हमारी तैयार होकर मार्केट के अंदर जाएगी तो आप जब शुरुआत के अंदर तो दोस्तों सत्तर से अस्सी रुपये किलो तक के हमें रेट मिल जाते हैं। अब बात करते हैं कि इसका खेत जो होता है उसका चुनाव। तो भिंडी की फसल आपको पता है कि लंबी चलने वाली है, तो लंबी जो फसल चलती है तो ज़मीन भी उसके लिए हमें उपजाऊ चाहिए, मजबूत ज़मीन चाहिए। तो इसके लिए आप उपजाऊ खेत का उपयोग कीजिए।
तो जो हम भिंडी की बुआई करने जा रहे हैं उसको आप ट्रैक्टर से पहले बेड बना दीजिए, मेड़ विधि पर बुआई कर दीजिए, या आप खुले मैदान के अंदर क्यारियों के अंदर भी बुआई कर सकते हैं, दोनों ही विधियों से। लेकिन जो बेड पर हम भिंडियों की बुआई करते हैं वो बहुत ही शानदार हमारी भिंडी होती है।
और उसके बाद में इसकी वैरायटी की बात करूं तो इस समय जो राधिका वैरायटी होती है एडवांटा की, राधिका वैरायटी सबसे टॉप वैरायटी है। आप वो अपने खेत के अंदर बुआई कर दीजिए, या आप कोई भी फसल बुआई कर रहे हैं आप अपने क्षेत्र के हिसाब से, जलवायु के हिसाब से, आप अपने एरिया के हिसाब से भी अपने खेत के अंदर बुआई कर सकते हैं। तो दोस्तों आप भिंडी की बुआई अगर आप करेंगे, जब ये हमारी भिंडी की फसल मार्केट के अंदर जाएगी तो आपको बहुत ही शानदार दोस्तों रेट देने वाली है। तो आप भिंडी की फसल अपने खेत के अंदर इस समय लगा के और बहुत अच्छा दोस्तों आप मुनाफा कमा सकते हैं। नंबर दो पर दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूं आप मिर्च जो हरी मिर्च होती है उसको आप अपने खेत के अंदर लगाइए। और दोस्तों ये जब तैयार होकर हमारी मार्केट के अंदर जाएगी तो इसके भी रेट आपको बहुत ही शानदार दोस्तों मिलने वाले हैं। और जुलाई अगस्त तक ये भी हमारी लंबी फसल चलने वाली है, आपको लंबी इनकम देने वाली है। और आप लगातार भी इससे फसल ले सकते हैं, आप इससे लगातार इनकम कर सकते हैं, बशर्ते कि इसके अंदर आपको सार संभाल करनी है। इसके अंदर क्या है कि एक तो खरपतवार बहुत ज़्यादा हो जाता है, समय समय पर दोस्तों हम खरपतवार इसको निकालते रहिए और इसके अंदर स्प्रे करते रहिए, लगातार दोस्तों आपको ये इनकम देती रहेगी। तो आप हरी मिर्च की खेती से भी बहुत अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ, आप तीसरे नंबर पर करेला की खेती लगाइए। खाड़ियों के अंदर बुआई कर दीजिए और एक खाड़ी से दूसरी खाड़ी जो होती है वो आप तीन फीट का गैप रखिए उसके अंदर और ज़मीन पर ही फैलने दीजिए। किसी भी प्रकार की कोई ऊपर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है इस समय, तो बहुत अच्छी पैदावार मिलेगी। जो हमारे बीच में जो जगह बच रही है उसके अंदर इंटरक्रॉपिंग कर दीजिए दोस्तों। आप ग्वार फली जो होती है वो इसके बीच के अंदर दोस्तों लगा दीजिए। आप दोनों फसलें बहुत ही शानदार दोस्तों आप लेंगे और जब करेला की फसल हमारी चलेगी तो आपको बहुत शानदार रेट मिलने वाले हैं। उसके बीच में जो हमने ग्वार की फली इंटरक्रॉपिंग की है तो ग्वार की फली भी जब इस समय हमारी चलेगी तो वो भी ग्वार की फली से भी दोस्तों आप बहुत शानदार मुनाफा कमाएंगे। तो आप ये दो फसलें इसके अंदर लगा दीजिए। उसके बाद में दोस्तों अपन बात करते हैं खीरे की। बलुई दोमट मिट्टी का खेत ले लीजिए इसके लिए और उसके बाद में फिर इसको आप मैदान के अंदर ही दोस्तों आप इसकी बुआई कर सकते हैं। मचान विधि पर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, आप मैदान के अंदर ही बुआई कर दीजिए। उससे भी आप खीरे की फसल बहुत ही शानदार आप इनकम लेने वाले हैं। आपको पता है कि शादियों का सीजन भी अब आगे आने वाला है, बहुत ज़बरदस्त शादियों का सावे चलेंगे, तो उसके अंदर खीरे की बहुत ज़बरदस्त दोस्तों डिमांड होती है। और वैसे भी आपको पता है कि खीरे की तीन सौ पैंसठ दिन बारह महीना दोस्तों डिमांड होती है। तो आप खीरे की फसल किसी भी मंडी के अंदर कहीं भी आप बिक्री कर सकते हैं। तो वही है, इसका भी मैदान के अंदर एक खाली से दूसरी खाली की दूरी पाँच फीट रख लीजिए। एक पौधे से दूसरा पौधा हम लगा रहे हैं वो ढाई ढाई फीट के गैप से लगा दीजिए। अब इसके अंदर अनेक प्रकार की वैरायटियां हैं, सेमिनस की पद्मिनी हो गई, उसके बाद में
वीएनआर की।
क्रिस वैरायटी हो गई, सिंजेंटा की ग्लोसी वैरायटी हो गई। कोई भी आप अपने एरिया के हिसाब से जो सूटेबल हो वो आप वैरायटी लगाकर और खीरे की फसल से भी दोस्तों बहुत शानदार आप इनकम ले सकते हैं। तो आप खीरे की फसल अपने खेत के अंदर जरूर लगाइए। बाद में दोस्तों आप गिलकी और तोरी की फसल भी आप अपने खेत के अंदर बुआई कर सकते हैं। सेम इसका प्रोसेस वही होता है जिस प्रकार से हम अपने खेत के अंदर लौकी की बुआई करते हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, लौकी एक फसल ऐसी है जिसके रेट हमें ऊंचे नीचे हो सकते हैं, लेकिन जो तोरी गिलकी की जो फसल हमारी तैयार होकर मार्केट के अंदर जाएगी तो दोस्तों इसके रेट लगातार हमें शानदार रेट मिलते रहते हैं। तो आप तोरी और गिलकी अपने खेत के अंदर इस समय फरवरी माह के अंदर लगाकर दोस्तों बहुत ही शानदार आप रेट ले सकते हैं। तो ये फसल भी आप अपने खेत के अंदर जरूर लगाइए। बाद में दोस्तों यदि आपके पास नर्सरी है, नर्सरी नहीं है तो नर्सरी लाकर दोस्तों आप शिमला मिर्च की फसल भी इस समय आप अपने खेत के अंदर बुआई कर सकते हैं। और शिमला मिर्च की जब हमारी फसल ये जब मार्केट के अंदर जाएगी तैयार होके, तो शिमला मिर्च से भी दोस्तों बहुत शानदार आप मुनाफा कमाने वाले हैं। तो इस समय आप शिमला मिर्च भी अपने खेत के अंदर ज़रूर लगाइए छोटे से टुकड़े के अंदर, जिससे कि आप बहुत अच्छा मुनाफा आप कमा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों अपन बात करने वाले हैं टमाटर। टमाटर की फसल भी लगा दीजिए। टमाटर का आपको पता है, आपने लास्ट ईयर देखा होगा टमाटर की फसल कितनी महंगी बिकी थी। तो दोस्तों कभी तो इसके रेट अप होते रहते हैं और कभी इसके रेट इतने डाउन हो जाते हैं कि कोई ख़रीदने वाला भी नहीं मिलता है। लेकिन जब दोस्तों इसके रेट महंगे होते हैं तो ये रातों रात किसान को लखपति बना देता है। तो आप जो सेमिनस का अभिलाष जो वैरायटी है दोस्तों, आप एक पेड़ से कम से कम 15 से 20 किलो टमाटर की आप पैदावार ले सकते हैं। तो आप फरवरी माह के अंदर दोस्तों टमाटर की बुआई करके और अपने खेत से आप बहुत अच्छी इनकम ले सकते हैं। तो आप अपने खेत के अंदर, अपने प्लॉट के अंदर टमाटर की फसल ज़रूर लगाइए। खरबूज, तरबूज और ककड़ी, जो लंबी वाली ककड़ी होती है, खीरा ककड़ी नहीं, जो लंबी वाली ककड़ी होती है, तीनों ही इस समय लगा दीजिए। और जब ये हमारी मार्केट के अंदर जाएगी दोस्तों, आपको पता है कि गर्मी के अंदर इन तीनों ही फसलों की कितनी ज़बरदस्त डिमांड होती है। तो आप खरबूजा, तरबूज और लंबी वाली ककड़ी तीनों ही अपने खेत के अंदर बुआई कर दीजिए, जिससे आगे आने वाले टाइम के अंदर दोस्तों हम शानदार मुनाफा इसका कमा सकते हैं। तो आप खरबूजा, तरबूज और ककड़ी अपने खेत के अंदर ज़रूर लगाइए, जिससे कि हम आने वाले टाइम के अंदर जब ये गर्मियों के अंदर दोस्तों इसकी ज़बरदस्त डिमांड होती है, आपको पता है। तो आप अपने खेत के अंदर यदि खरबूजा, तरबूज और ककड़ी की फसल अपने खेत के अंदर लगाएंगे तो आप शानदार इससे मुनाफा कमाने वाले हैं। फरवरी माह के अंदर दोस्तों आप लौकी की फसल भी अपने खेत के अंदर बुआई कर सकते हैं। जब ये लौकी इस समय हमारी लौकी तैयार होकर मार्केट के अंदर जाएगी तो दोस्तों 15 से 25 रुपये किलो के हमें रेट इसके मिल जाते हैं आराम से। तो आप लौकी की फसल इस समय अपने खेत के अंदर लगाकर बहुत शानदार मुनाफा कमा सकते हैं। आप इसको अपने खेत के अंदर खालियों के अंदर लगा दीजिए और एक खाली से दूसरी खाली की 8 से 10 फीट के बीच में गैप रख दीजिए, बढ़िया सी वैरायटी का आप चयन कर लीजिए। तो दोस्तों आप लौकी की फसल भी अपने खेत के अंदर लगाकर और इस समय बहुत शानदार आप मुनाफा कमा रहे होंगे। उसके बाद में बात करते हैं दोस्तों चप्पन कद्दू। जो हमने पहले चप्पल कद्दू हमारे चल रहे थे वो अब ख़त्म होने के कगार पर, और जो अब हम चप्पल कद्दू फरवरी के अंदर दोस्तों लगाएंगे और जब ये हमारे चलेंगे तो इसके अंदर दोस्तों आपको बहुत ही शानदार मुनाफा होने वाला है। और खर्च इसके अंदर बिल्कुल नॉर्मल खर्च है।
और इससे इनकम बहुत अच्छी आप दोस्तों आप इनकम कर सकते हैं। मात्र 35 से 40 दिन के अंदर हमारी ये फसल तैयार हो जाती है। 35 से 40 दिन के अंदर दोस्तों आपकी जेब में पैसे आने शुरू हो जाते हैं। बढ़िया सी आप वैरायटी का चयन करके और अच्छी वैरायटी दोस्तों आप अपने खेत के अंदर एरिया के हिसाब से बुआई कर दीजिए तो आप चप्पल कद्दू से भी बहुत शानदार मुनाफा कमा सकते हैं। दोस्तों अपन बात करते हैं आप मूली, मूली की फसल भी फरवरी माह के अंदर लगा दीजिए। अगर जो फरवरी माह के अंदर जो दोस्तों मूली लगाते हैं और जब वो तैयार होती है हमारी और जब मार्केट के अंदर जाती है, बेड के ऊपर इसकी बुआई कर दीजिए दोस्तों, आपको बहुत ही शानदार मूली की फसल जो है मिलने वाली है और इसका जो रेट है वो भी आपको बहुत शानदार मिलने वाले हैं। तो आप मूली की फसल से भी इस समय फरवरी माह के अंदर लगाकर बहुत शानदार मुनाफा आप कमा सकते हैं। उसके बाद में दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आप धनिया, क्योंकि धनिया जो ठंड के अंदर धनिया अच्छा होता है तो फरवरी के अंदर भी लगभग ठंड रहती है। तो धनिए की आप, आपको पता है कि बारह महीना तीन सौ पैंसठ दिन दोस्तों धनिए की डिमांड होती है। अभी अगर हम धनिए की मार्केट में देखें तो रेट थोड़े डाउन है और थोड़े से बाद में और थोड़े डाउन होंगे, लेकिन दोस्तों जब ये हमारे धनिए फरवरी के बोई किए हुए जब ये धनिए मार्केट के अंदर दोस्तों जाएंगे तो एकदम धनिए की जो रेट है वो उछाला देती है और बहुत ही शानदार दोस्तों हमें रेट दिलाएगी। तो आप धनिए की फसल अपने खेत के अंदर बेड विधि पर छिटक, पूरे खेत के अंदर छिटक दिए और बे-, बेड से फिर इसको बेड बना दीजिए और खालियों के अंदर दोस्तों पानी दे दीजिए। तो धनिए के अंदर भी कोई ज़्यादा खर्चा नहीं आता है, बहुत कम खर्चे के अंदर आप बहुत शानदार दोस्तों मुनाफा कमा सकते हैं। उसके बाद में मैं आपको लास्ट में रिकमेंड करता हूँ आप पालक। पालक दोस्तों एक ऐसी फसल है जिसको कहीं भी पैदा करके कहीं भी मंडी के अंदर बेच सकते हैं। बारह महीना इसकी डिमांड होती है, तीन सौ पैंसठ दिन इसकी डिमांड होती है, हर मंडी के अंदर दोस्तों ये बिक्री हम कर सकते हैं। तो आप पालक की फसल भी अपने खेत के अंदर बुआई कर सकते हैं दोस्तों। और आपको पता है कि कम से कम तीन से चार बार एक छोटी सी जगह में हम जो पालक बोते हैं उसकी कटाई हो जाती है। खर्चा क्या आता है इसके अंदर, बिल्कुल नॉर्मल खर्चा आता है। तो नॉर्मल खर्चे के अंदर दोस्तों हम बहुत शानदार मुनाफा कमा सकते हैं। तो आप दोस्तों ये कुछ चुनिंदा फसलें लाया था। यदि मेरा वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना। धन्यवाद, मिलते हैं एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ।